prayagraj के माफिया Atiq Ahmed और उसके भाई अशरफ की हत्या के बाद अब एक विवादित ट्वीट वायरल हो रहा है। इस ट्वीट में Atiq Ahmed की हत्या का बदला लेने की धमकी दी गई है। विवादित ट्वीट में Atiq Ahmed के बेटे अली की तस्वीर भी लगाई गई है। पुलिस ने मामले में विवादित पोस्ट करने वाले के खिलाफ केस दर्ज किया है। ट्विटर पर the Sajjad Mughal नाम के हैंडल से अतीक के बेटे की फोटो लगाकर विवादित ट्वीट किया गया है। इस पोस्ट में एक वीडियो भी है। साथ ही ट्वीट में लिखा है, अभी नस्ल खत्म नहीं हुई है, अतीक का बेटा अली अभी जिंदा है। इंशाअल्लाह हालात वक्त सत्ता बदलेगी, फिर इलाहाबाद भी बोला जाएगा, हिसाब भी पूरा किया जाएगा। ट्वीट वायरल होने के बाद पुलिस इंस्पेक्टर आलमगीर ने साइबर क्राइम थाने में FIR दर्ज करवाई। पुलिस अब यह पता लगाने में जुटी है कि इस ट्विटर हैंडल को कौन इस्तेमाल करता है और धमकी देने के पीछे की असली मंशा क्या है। ट्वीट में असद का जो वीडियो पोस्ट किया गया है, ये वीडियो पुराना है। ADG law and order Prashant Kumar ने इस पर संज्ञान लेते हुए प्रयागराज की साइबर क्राइम थाने को पत्र भेजा है। साथ ही जिसने भी इस तरीके का ट्वीट किया है उसके खिलाफ कार्रवाई करने का निर्देश भी दिया है। इसके अलावा Atiq Ahmed की पत्नी शाइस्ता को अब पुलिस माफिया अपराधी घोषित करने की तैयारी में है। धूमनगंज पुलिस ने 2 मई को दर्ज की गई एक FIR में शाइस्ता के नाम के आगे माफिया अपराधी लिखा है। हालांकि अभी ऑफिशियल तौर पर शाइस्ता को माफिया घोषित नहीं किया गया है। 24 फरवरी को उमेश पाल की हत्या के 2-3 दिन बाद से शाइस्ता लगातार फरार है। उस पर 50,000 का इनाम घोषित है। उसकी तलाश में पुलिस 70 दिन से 4 राज्यों में छापेमारी कर चुकी है, लेकिन शाइस्ता अब भी पुलिस की पकड़ से काफी दूर है।